हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जारों कि कैसे आप अपने Vivo T2X Android वाइल फोन में आप जो है आपको काफी सारी टाइमिंग दिय हुए है जैसे 15 से इन तो देखे अब यहाँ पर बैक पेच पी जाता हूँ तो और स्क्रिण टायम आउट और चैनद और अफर 15 सेगेट और यहां और screen time out setting जो change होने के बाद ये setting कैसे काम करेगी यह मैं आपको बता देता हूं देखिए जैसे 15 सेकंड पूरे हो जाएंगे न तो हमारे mobile phone की screen off हो जाएगी ठीक है इस तरीके से ठीक है तो ये screen time out setting जो न इस तरीके से काम करते है आपकी mobile phone में ठीक है अगर आपको जो भी time select ठीक है उस time के according ठीक है वो time खतम होने के बाद आपकी mobile phone की screen automatic off हो जाएगी ठीक है अब मैं आपको ये भी बता जाता हूं कि कैसे आपना ये screen time out setting को अपने mobile phone में shortcut तरीके से कैसे ढूंड सकते है ठीक है इसके लिए आपको करना क्या होगा आपको अपने mobile phone में setting page open करना है setting page म जो setting का name है यहापर आपको पूरा पूरा type कर दिना है तो आपको जो निचे की side ये screen time out को option show हो जाएगा ठीक है जब ये option निचे की side में show हो जाएगा इसे आपको select करना है ठीक है इससे क्या होगा आपका mobile phone आपको directly setting page में लेकर आजाएगा और इस setting को highlight करेगा तो ये मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में